Guys welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे हलवाई जैसी बहुत ही स्वादिष्ट peda recipe, वो भी बहुत ही स्पेशल। सिर्फ आधा कप बेसन से हलवाई जैसे आधा किलो पेड़े बनाने का तरीका सीखेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और भी वीडियोस को देखने के लिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस पेड़ा को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक पैन, जिसमें हम डालेंगे आधा कप जितना बेसन। आधा कप बेसन हमने यहाँ पे यूज़ किया है। ग्राम में बताऊँ तो ये करीब 50 से 60 ग्राम बेसन है और आधा कप ही हमें यहाँ पे या तो आप मैदा यूज़ कर सकते हो या तो आप गेहूं का आटा यूज़ कर सकते हो रोटी बनाने वाला। तो मैंने यहाँ पे मैदा यूज़ किया है, आधा कप मैदा डाला है और आधा कप ही बेसन डाला है। दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए सूखा ही थोड़ा सा इसको भून लेना है। सूखा जब भूनते हैं तो इससे एक अच्छा सा जो स्मोकी वाला फ्लेवर होता है वो आ जाता है और एक तो ये हल्का दानेदार हो जाता है। तो हमारे जब पेड़े बिल्कुल दानेदार और बिल्कुल परफेक्ट रहेंगे, मुंह में घुल जाने वाले, तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे खाने में। ये देखिए 2-3 मिनट जब आप इसको ऐसे भून लेंगे, हल्का सा ब्राउन होने लग जाएगा ये और इस तरह से हल्का सा दानेदार भी हो जाएगा। और इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, हमें बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना, क्योंकि हमें बेसन का कलर बिल्कुल परफेक्ट और बिल्कुल हलवाई की दुकान पे जैसे पेड़े मिलते हैं वैसा रखना है। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। थोड़ा सा 2-3 मिनट भूनने के बाद इस तरह से जब हल्का ब्राउन हो जाए तो इसका मतलब है ये सूखा भून चुका है। अब इसको हम घी के साथ भूनेंगे। तो घी हम यूज़ करेंगे आधा कप, जितना भी आप यूज़ कर रहे हो बेसन या मैदा दोनों मिला के, उसका हाफ आपने यहाँ पे घी यूज़ करना है। आधा कप मतलब 120 ग्राम के करीब हमने यहाँ पे घी डाला है और जो बेसन और मैदा मिला के था वो करीब 160 या 180 ग्राम के करीब हमारे पास बेसन मैदा दोनों मिला के था। अच्छा, हलवाई जो है वो घी काफ़ी ज़्यादा डालते हैं, तो आप अगर ज़्यादा घी खाना पसंद करते हो तो आप डाल सकते हो ज़्यादा घी भी। वैसे मैंने हलवाई से थोड़ा सा ही कम डाला है, बहुत ज़्यादा कम घी का हमने यूज़ नहीं किया। अब इसको भी 3 से 4 मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि हल्का सा ब्राउन कलर ना आ जाए इसके अंदर, मतलब कि बेसन हल्का सा ब्राउन ना होने लग जाए, तब तक हमें इसको भूनना है। 3 से 4 मिनट में ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा, घी छोड़ने लग जाएगा इस तरह से। और ये बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना होता हमें, क्योंकि हल्का सा चेंज करेंगे तो इससे कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और जो हमारी मिठाई है उसका कलर भी बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। देखिए घी बिल्कुल अच्छे से छोड़ चुका है और एकदम लिक्विडी टाइप का हो गया है, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। अगर आप चेक करना चाहें तो आप इस तरह से थोड़ा सा जब पानी छिड़क के इसमें देखेंगे तो ये इस तरह से छन छन करने की इसके अंदर आवाज़ आएगी, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल भी कच्चापन इसके अंदर नहीं है। अब इसको गैस को हम कर देंगे बंद और गैस बंद करने के बाद अब इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे, हल्का सा ठंडा करना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे 2 चम्मच के जितना दूध। 2 चम्मच दूध मैं यहाँ पे क्यों यूज़ कर रहा हूँ, ये जो इसके अंदर छोटे-छोटे दाने हैं तो ये दूध से बिल्कुल सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले बन जाएंगे। मतलब कि जो दाने हैं वो एकदम सॉफ्ट और एकदम परफेक्ट हो जाएंगे, बिल्कुल गोल गोल दाने जैसे हो जाएंगे। तो इसीलिए दो चम्मच दूध डाल के इस तरह से मिक्स कर देंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से दाने छोटे छोटे फूल जाएंगे। अब ये फूलने के बाद अब ये बिल्कुल अच्छे से रेडी है। अब इसको हम दो तीन मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अच्छा, इसमें थोड़ा सा आप अगर चाहो तो इलायची का पाउडर डाल सकते हो, कोई भी फ्लेवर आप इसके अंदर डालना चाहो डाल सकते हो, रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर या फिर इलायची का पाउडर डाल दे, बेस्ट ऑप्शन है। अब इसको हमें ठंडा करना है। ठंडा करते हुए बिल्कुल एकदम नॉर्मल कर देना है इसको ठंडा करके। ये देखिए बिल्कुल ये ठंडा हो चुका है, रूम टेम्परेचर पे है। और अगर सर्दी का मौसम होता तो काफ़ी ज़्यादा ये जो घी है वो जम जाता। तो अगर आप सर्दियों के मौसम में बना रहे हैं तो इसमें घी के साथ साथ ऑयल भी मिक्स कर लेना, उससे क्या होगा कि ये इस तरह से रहेगा, बिल्कुल जमेगा नहीं। तो अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब ये बिल्कुल मिक्स करने के बाद ये रेडी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे शुगर, यानी कि जो चीनी का पाउडर होता है वो हमें यहाँ पे यूज़ करना है। लेकिन हम चीनी का पूरा प्योर पाउडर नहीं यूज़ करेंगे, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे बूरा खांड। जो बूरा चीनी होता है ना, बूरा खांड बिल्कुल दरदरा सा छोटे छोटे दाने जैसे होते हैं इस तरह से, जो स्पेशली इसी मिठाई के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे पिन्नी वगैरह के लिए या फिर बेसन के लड्डू वगैरह जब बनाते हैं तो उसके लिए यूज़ होता है। तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। एक कप मैंने लिया है, मतलब कि ये 200 ग्राम है। 200 ग्राम हमने पूरा नहीं डाला, थोड़ा सा भी हमने बचा लिया है। जैसे जैसे ज़रूरत लगेगी हम और डाल सकते हैं इसके अंदर। अच्छे से इसको हाथ से मिक्स करना है और इसको पेड़े बनाने के लिए हमें रेडी करना है, मतलब इस मिक्स को बिल्कुल पेड़े जैसा रेडी करना है। तो अगर आपको मिक्स का कलर इस तरह से लाइट लगे काफ़ी, या फिर आप इसके अंदर अलग से फूड कलर ऐड करना चाहते हो तो थोड़ा बहुत यहाँ पे येलो फूड कलर कर सकते हो, क्योंकि हलवाई की दुकान पे भी डालते हैं तो वो बहुत ही अच्छा सा कलर निखर के आता है, तो उसमें आप डाल सकते हो। थोड़ा सा मैंने येलो फूड कलर डाल दिया है। अब ये देखिए थोड़ा सा डो अभी भी गीला टाइप का लग रहा है, थोड़ा घी ज़्यादा लग रहा है, तो बाकी का जो शुगर पाउडर था वो भी हमने इसके अंदर डाल दिया, मतलब जो बूरा चीनी था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। तो बाकी का सारा हमने डाल दिया है, मतलब कि टोटल 200 ग्राम इसके अंदर हमने डाल दिया है। अब इस तरह से पेड़े बना के देखेंगे, अगर ये बिल्कुल परफेक्ट पेड़े जैसा ये बन रहा है और इस तरह से टूट भी रहा है अगर मान लो, तो इसके अंदर एक दो चम्मच दूध या फिर थोड़ा सा एक दो चम्मच गर्म पानी डाल लेना, तो बिल्कुल ये सेट हो जाएगा। फिर आप इसे बिल्कुल अच्छे से बना सकते हो, इसमें पेड़े में कोई भी क्रैक्स वगैरह नहीं आएगा। तो अगर आपको ज़रूरत लगे तो डालना, एक दो चम्मच गर्म पानी डाल सकते हो या फिर एक दो चम्मच आप उबला हुआ दूध डाल सकते हो, कोई भी डाल सकते हो। तो जो भी आपको अच्छा लगे वो डाल लेना, अच्छे से मिक्स कर लेना। और जब इस तरह से बिल्कुल परफेक्ट पेड़े बनने के लायक हो जाए तो फिर इसका मतलब है ये बिल्कुल रेडी है पेड़े बनाने के लिए। अगर आप इसको बॉल बना के देखें, अगर इसमें कोई भी क्रैक वगैरह ना आ रहा हो तो फिर इसका मतलब है कि ये पेड़े बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट पेड़े जैसा बन रहा है और इसमें कोई क्रैक या कोई इधर उधर से ऐसे मतलब बहुत ज़्यादा टाइटनेस वगैरह नहीं फील हो रहा, बिल्कुल परफेक्ट है, सॉफ्ट है, एकदम परफेक्ट पेड़े जैसा बन रहा है। तो इसका मतलब बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके पेड़े बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारे पेड़े बना के रेडी करेंगे। ऐसे ही जो भी शेप आपको पसंद है वो आप बना सकते हो। मैंने यहाँ पे नॉर्मल ऐसे ही रफली शेप बना के रेडी कर दिया है।
आपको पेड़ा कोई भी मोल्ड वगैरह यूज़ कर सकते हो, कोई सांचा यूज़ कर सकते हो पेड़े बनाने वाला। मैंने तो बस नॉर्मल इस तरह से पहले गोल गोल किया, पहले फिर उसको थोड़ा सा लंबा कर दिया है और इसको ऐसे गोल करके ऊपर से प्रेस कर दिया है। इस तरह से सिलेंडर आकार या फिर थोड़ा सा ऐसे राउंड में हमने इसको बना लिया है। अब इस तरह से पेड़े आप बना सकते हो या फिर आप थंब से प्रेस करके ऐसे जो बीच में गड्ढा सा टाइप का होता है ना, वो वाला भी बना सकते हो। अब इसी तरह से सारे बनाने के बाद ये रेडी है। इसको अब हम सजाने के लिए कोई भी चीज़ लगा सकते हैं। यहाँ पे चांदी का वर्क भी हलवाई लगाते हैं, तो चांदी का वर्क इस तरह से अगर आपके पास है तो लगा सकते हो, ना तो सिर्फ ड्राई फ्रूट से भी आप इसको सजा सकते हो। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चांदी का वर्क इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा लगा दिया है। हलवाई की दुकान पे इसको पूरा ऐसे कवर करते हैं चांदी के वर्क से, लेकिन मैंने यहाँ पे घर पे खाने के लिए बनाया है ना, तो इसलिए पूरा इसको कवर नहीं किया चांदी के वर्क से, तो बस थोड़ा थोड़ा सा इसके ऊपर लगा दिया ताकि देखने में अच्छा लगे। अब इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए पिस्ता या बादाम लगा देंगे, बादाम का कतरन या फिर पिस्ते का कतरन, या फिर बादाम को छोटे छोटे पीसेस में काट के वन बाय वन करके भी बादाम आप लगा सकते हो इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट पेड़ा बनके रेडी है। अगर मैं आपको इसे तोड़ के दिखाऊं तो आप देख सकते हो कितना दानेदार है, कितना परफेक्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाला पेड़ा बनके रेडी है। सिर्फ दो या तीन चीज़ों से आप इसे घर में बना सकते हो और कभी भी त्योहारों में बनाने की ज़रूरत पड़े तो आप आराम से इसे बना सकते हो। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे ही अगर आप और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी ऑन करके रखें, ताकि आप सभी को हमारी जितनी भी Halwai style वाली वीडियोस आने वाली हैं वो आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you so much.